चलिए दोस्तों, तो अब समझते हैं अपने कन्वेंशंस को। कन्वेंशंस क्या आते हैं सर? कन्वेंशंस वो हैं जो कि कस्टम के थ्रू जनरेट हुए हैं, लोग करते आ रहे हैं इसलिए हम भी करते आ रहे हैं। इसका कोई लीगल एस्पेक्ट नहीं है एज सच, बट हमें लगता है रेलेवेंट, सभी अकाउंटेंट्स ने आपस में एक कंसेंट डेवलप कर लिया और इस तरीके से हम इसको फॉलो करते हुए चल रहे हैं। टोटल हमारे पास चार ऐसे कन्वेंशन है जिसको हमें यहाँ पे समझना है। पहला कन्वेंशन आता है आपका कन्वेंशन ऑफ Materiality. अब ये Materiality क्या है? Materiality को आप इस तरीके से समझो, Materiality का मतलब क्या है कि कितना इंपॉर्टेंट है वो आपके लिए, कितना मटेरियल है, कितना रेलेवेंट है, ठीक है। तो Materiality को आप मटेरियल ना समझें, Materiality का मतलब है मटेरियल बोले तो इन सेंस ऑफ इंपॉर्टेंस, ठीक है। इंपॉर्टेंस का जैसे मतलब आप ऐसा समझ सकते हो कि कोई एक बिजनेसमैन है जिसका जो टर्नओवर है वो सपोज 5 करोड़ का है या 500 करोड़ का है, तो उसके लिए 100 रुपए की ट्रांजैक्शन कितनी रेलेवेंट होगी? बहुत ही कम, ना के समान। बट वही अगर कोई बिजनेस है जिसका कि सिर्फ टर्नओवर 1000 रुपए का है तो उसके लिए 100 रुपए की ट्रांजैक्शन कितनी रेलेवेंट होगी? बहुत ज्यादा। तो मतलब क्या है कि हमें एक Materiality डेवलप करना होता है अपने बिजनेस के अंदर कि क्या चीज हमारे लिए मटेरियल है और क्या चीज मटेरियल नहीं है। अब ये डेवलप करके होगा क्या कि जितनी चीजें मटेरियल है वो सब हम डिस्क्लोज करेंगे और जो मटेरियल नहीं है उसको हम डिस्क्लोज नहीं करेंगे। मतलब क्या हुआ कि कोई एक बिजनेस है जिसका यूजर आपसे, जिस बिजनेस का जो टर्नओवर है वो 500 करोड़ है, तो उसका यूजर जो होगा वो आपसे 100 रुपए की ट्रांजैक्शन जानने में कितना इंटरेस्टेड होगा, ना के समान। उसको क्या जानना है, जो मेजर ट्रांजैक्शन है जिससे इंपैक्ट क्रिएट होगा, जिससे डिसीजन में कुछ चेंजेस आएंगे। तो Materiality आपको ये बताता है कि भाई साहब आप बिजनेस टू बिजनेस वेरी करेगा, बिजनेस को देखो और उस हिसाब से डिसाइड करना है कि which transaction is material and which are not. और जो मटेरियल है उसको आप डिस्क्लोज करके चलो, जो मटेरियल नहीं है उसको आप डिस्क्लोज नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो this is all about Materiality। बहुत सिंपल का कॉन्सेप्ट है कि भैया ट्रांजैक्शंस को देखो, बिजनेस के वॉल्यूम को देखो और फिर यूजर के हिसाब से आपको एक पर्सनल डिसीजन लेना होता है, पर्सनल जजमेंट लेना होता है कि हाँ भाई ये मटेरियल है या ये मटेरियल नहीं है, और उसके हिसाब से आप डिसीजन लेते हो। इसका एक एग्जांपल और आता है कि सपोज कीजिए आपके पास किसी पेन पेंसिल या स्टेशनरी का स्टॉक बच गया, ठीक है। अब आपके पास किसी पेन पेंसिल या स्टेशनरी का स्टॉक अगर बच जाता है तो आप उसको एसेट में दिखाते हो या आप उसको खर्चे में लेके जाते हो। अब ये स्टेशनरी की वैल्यू है वो 500 रुपए, ठीक है। अब स्टेशनरी आपने खरीदा था, सबको पेन when बांट दिए जितने भी आपके लोग ऑफिस में काम कर रहे थे, ऑब्वियसली बात है वो साल के अंत में खत्म हो जाए जरूरी तो नहीं है, कैलकुलेटर दिया था वो खत्म हो जाए जरूरी तो नहीं है, तो वो बचा रह गया। अब वो बचा रह गया तो क्या उसको हम एसेट में दिखाएंगे? बिल्कुल भी नहीं, ये भी आपका अगेंस्ट हो जाएगा Materiality। Materiality क्या कहता है कि छोटी मोटी नेग्लिबल चीजें जो होती हैं उसको आप खत्म कर दो, उसको अलग से डिस्क्लोज करने की आवश्यकता नहीं है। आपका एसेट है सपोज बुक्स के अंदर 100 करोड़ रुपए का, उसके अंदर ये 500 रुपए ऐड करके आपको क्या हासिल हो जाएगा? कुछ भी नहीं। तो इसलिए इसको कहां ले जाना चाहिए? इसको हमें एक्सपेंस में ही ले जाना चाहिए और इसको स्टॉक में नहीं दिखाना चाहिए, एसेट के अंदर हमें नहीं दिखाना चाहिए। तो this is the concept of Materiality, जो आपको कहता है कि छोटी मोटी नन्ही मुन्नी चीजों को भूल जाओ, छोटी मोटी नन्ही मुन्नी चीजों को भूल जाओ। राउंड ऑफ वगैरह कहीं पे करना है तो कर दो, जैसे कई जगह फाइनेंशियल स्टेटमेंट देते हैं वो करोड़ में रिप्रेजेंट किया जाता है, कुछ फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप रिलायंस का खोल के देखेंगे तो रिलायंस का जो अगर सपोज कोई टर्नओवर है वो सपोज दस लाख छियानवे, दस करोड़ छियानवे लाख नब्बे हजार चार सौ तिरपन रुपए, तो उसको ऐसे नहीं दिखाया जाएगा, उसको सीधा सीधा दिखाया जाएगा दस पॉइंट नाइन जीरो करोड़, इस तरीके से दिखाया जाएगा। मतलब जो इसके बाद की चीजें थी उसको रिप्रेजेंट करने की ऐसा जरूरत नहीं है, क्योंकि यूजर के लिए बहुत ज्यादा रेलेवेंट नहीं रह जाता on the basis of volume. But वही किसी का अगर टर्नओवर ही दो लाख रुपए का है तो वो दो लाख पच्चीस हजार चार सौ छप्पन रुपए पूरा टर्नओवर रिप्रेजेंट करेगा, क्योंकि यहाँ पे एक एक रुपए यहाँ पे रेलेवेंट है, क्योंकि बहुत छोटा टर्नओवर है। ठीक है, तो this is how you जज the concept of materiality. ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। This principle emphasizes that only those transactions should be recorded which are material or relevant for the determination of income from the business, or material facts should be ignored. All immaterial facts should be ignored. कोई भी immaterial fact है तो उसको आपको रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है, उसको अपने बुक्स में लेने की जरूरत नहीं है। This concept states that accounting should be focused on material facts. Accounting किस पे होना चाहिए? सिर्फ और सिर्फ मटेरियल फैक्ट्स के ऊपर होना चाहिए। मटेरियल मतलब रेलेवेंट, इंपॉर्टेंट के ऊपर होना चाहिए। Whether the item is material or not shall depend upon the nature and amount involved in it. ठीक है ना, ये हमेशा किस पे डिपेंड करेगा कि आपका किस नेचर का आपका वो ट्रांजैक्शन है, किस नेचर की वो इंपॉर्टेंस वहां पे रखता है और उसका अमाउंट कितना है। और ये अमाउंट और नेचर जो है वो ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन वेरी करते हैं। रिलायंस के लिए आपका एक हजार रुपये रेलेवेंट नहीं हो सकता, बट किसी छोटी फर्म के लिए, कोई राम एंड सन्स के लिए हो सकता है एक हजार क्या पांच सौ रुपये भी वहां पे रेलेवेंट हो। तो it depends upon organisation to organisation. Example देखिए, आपने अमाउंट स्पेंड किया रिपेयर ऑफ बिल्डिंग चालीस हजार रुपए, is material for the enterprise having sales turnover of डेढ़ लाख। मतलब कि किसी का सेल टर्नओवर डेढ़ लाख रुपए का और आपने वहां पे बिल्डिंग रिपेयर कराया चालीस हजार रुपए, तो ये एक मटेरियल इंफॉर्मेशन है, ठीक है। But not material for the enterprise having turnover of पच्चीस लाख, लेकिन किसी का टर्नओवर अगर पच्चीस लाख रुपए है तो उसके लिए चालीस हजार रुपए इतना मटेरियल नहीं रह जाता। Similarly during the closing closure of books at the end of the accounting period, balance availability quantity of eraser and pencil, eraser और पेंसिल आपके पास बचा हुआ था, are not shown in the asset side but treated as expense for that period. मतलब कि इस टाइप का कोई स्टेशनरी का आइटम बच गया था तो उसको हमने एसेट में नहीं दिखाया, उसको हमने खर्चे में दिखा दिया। वेदर कंज्यूम्ड और नॉट, चाहे वो कंज्यूम हुआ हो चाहे ना हुआ हो, because the amount involve in it are low, are बल्कि वेरी लो, क्योंकि बहुत कम अमाउंट इन्वॉल्व है, तो इसको एसेट में लेके जाने का, बैलेंस शीट में दिखाने का, फिर अगले साल उसको कैरी फॉरवर्ड करने का कोई मकसद नहीं रख जाता, उसको आप सीधा सीधा खर्चे में ले जा सकते हो। This type of decision are taken on the basis of materiality. ठीक है सर, समझ में आ गया। चुन्नी मुन्नी छोटी मोटी चीजों पे ध्यान नहीं देना है, ऑर्गेनाइजेशन के साइज को देखना है और उस हिसाब से डिसाइड करना है कि क्या मटेरियल है क्या नहीं है। और जो मटेरियल बातें है उसको आपको सेपरेटली डिस्क्लोज करना है, जो मटेरियल नहीं है उसको डिस्क्लोज ना भी करो तो चलेगा। अगला कन्वेंशन आता है Full Disclosure. ये कहता है भाई साहब मटेरियल हो ना हो आपको सारी बातें पूरी की पूरी डिस्क्लोज करनी है, यूजर से कुछ भी छुपाना नहीं है, कोई भी ट्रांजैक्शन होगा तो अलग से आपको बता के चलना है। लेकिन क्या ये आपस में एंटी नहीं हो गया?
क्या ये आपस में एंटी नहीं हो गया? जो आपको पीछे कह रहा है वो कह रहा है मटेरियल बताओ, ये कह रहा है सारी बातें बताओ, तो आप क्या करोगे? तो ये आपस में कहीं ना कहीं एक्सेप्शन में चलता है। एक्सेप्शन का मतलब क्या हो गया कि Full Disclosure का एक्सेप्शन है Materiality. Full Disclosure आपको कहता है सब डिस्क्लोज करना है, लेकिन वहीं पर मटेरियल आता है तो Materiality जीत जाता है। Materiality जो है वो Full Disclosure से जीत जाता है और वो कहता है ना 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 हंड्रेड परसेंट मत दिखाओ, वो दिखाओ जो मटेरियल है। तो दोनों कॉन्सेप्ट अलग अलग चलते हैं। Full Disclosure वहां करोगे जहां छोटी छोटी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं और छोटा ही फर्म है तो वहां पे फुल डिस्क्लोज कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट बड़ी कोई फर्म है, बड़ी कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उसका वॉल्यूम बहुत बड़ा है, तो वहां पे Full Disclosure करने जाओगे तो जो आपका यूजर है वो हो जाएगा कंफ्यूज। वो कहेगा भाई साहब क्या जानने का और क्या नहीं जानने का उसको बताओ अपने को, क्या मोटा मोटा मुद्दा है वो अपने को बताओ, ये सारी बातें अपने को नहीं जाननी कि पूरे साल में उन्होंने क्या क्या खेल खेले हैं, सब जान के हम क्या करेंगे, हमारे लिए इरेलीवेंट है। तो उस केस में Materiality पिक्चर में आता है और वो कहता है भाई साहब मटेरियल बातें बताओ ना जो यूजर के काम की है, सिर्फ वो बताओ, ठीक है। तो आपस में दोनों एंटी चलते हैं, Full Disclosure सारी बातें की बात करता है लेकिन Materiality उसके ऊपर विजय प्राप्त कर लेता है। तो this concept implies that financial statement should disclose all material information which is required by the proprietor and other users to assess final accounts of the business unit. Apart from the legal requirement, good accounting practice require all material and significant information must be disclosed. ये भी वही कह रहा है कि भैया अच्छी accounting प्रैक्टिस क्या होती है, जहां पे आप सारी सिग्निफिकेंट इंफॉर्मेशन, जितनी भी डिस्क्लोज, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो सब कुछ आप बता देते हो। Financial statements are the basic means of communicating financial information to its users for taking useful financial decision. The concept states that all material and relevant fact and financial performance must be fully disclosed in the financial statement of the business. मतलब जो भी relevant है और जो भी important है वो उसको आपको पूरा का पूरा disclose करना है। Companies Act 1956 has also provide a format for making profit and loss account and balance sheet which needs to be compulsorily adhered to for preparation of financial statement. मतलब क्या हुआ कि कंपनीज एक्ट ने भी इस 1956 को आप चेंज कर देना, इसको बना देना 2013, which is the new Companies Act. ये पुराना कहीं से कॉपी पेस्ट हो गया होगा। तो जो कंपनीज एक्ट आपका 2013 है उसने एक अलग से फॉर्मेट दे दिया कि भाई साहब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ऐसे ही बनेगा, बैलेंस शीट ऐसे ही बनेगा, वो मैंडेटरी है कंपनीज के लिए, पर बाकी लोग भी चाहे तो उसको फॉलो कर सकते हैं। तो वो क्यों ऐसा फॉर्मेट दिया गया, ताकि जितनी भी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी वहां पे डिस्क्लोज हो जाए under the full disclosure. Disclosure of material information results in better understanding. For example, reason for low turnover should be disclosed. मतलब कि आपका जो टर्नओवर होता है, सपोज कीजिए एक एग्जांपल लेते हैं इसके अंदर कि आप सेल करते हो तीन मेजर पार्टीज को, ठीक है, वो लोग फिर आगे सेल करते हैं ए बी सी। जो आपका टर्नओवर है उसमें से ए का कंपोनेंट है 30%, बी का टर्नओवर है 20% और सी जो है वो उसका जो यहाँ पे परसेंटेज है वो है 50%। मतलब आप इतने परसेंटेज में माल जनरली इनको बेचते हो, ठीक है। बाय एनी रीजन ए ने अपना बिजनेस बंद कर दिया, ठीक है, तो आपका 30% का टर्नओवर एक तरीके से खत्म हो गया, आपको नई पार्टी ढूंढनी पड़ेगी और अलग तरीके से उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। क्या ये इंफॉर्मेशन Full Disclosure में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? क्या ये इंफॉर्मेशन आपको अपने यूजर्स को बतानी चाहिए, नहीं बतानी चाहिए? बिल्कुल बतानी चाहिए। और कौन कहता है ऐसा? Full Disclosure का कन्वेंशन कहता है। क्या ये मैंडेटरी है? नहीं। बट क्या ये करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए, नैतिकता के हित में है, लोग ऐसा करते हैं, सारे अकाउंटेंट इस टाइप की प्रैक्टिस को फॉलो करते हैं, इसलिए इसको फॉलो आपको करना चाहिए। ठीक है सर, तो this is the convention of full disclosure. Now अगला आता है कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिज्म या फिर prudence. ये क्या है सर? ये कहता है क्या कि भाई साहब समझदार बनो। Prudence का मतलब क्या होता है? Prudence वर्ड का मतलब क्या है? समझदार। और कंजर्वेटिज्म का मतलब क्या है? चतुर। कंजर्वेटिज्म होना चाहिए, थोड़ा सा बच बच के चलने वाला, जो थोड़ा सोच समझ के ज्यादा चलता है, ज्यादा दिमाग लगाता है, उसको बोलते हैं कंजर्वेटिज्म। ठीक है, अब इसके अंदर आप समझो कि जनरली जो लोग होते हैं, जो लोग होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। हाँ जी, तो किसी भी व्यक्ति को बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है, तीन टाइप के लोग होते हैं, तीन टाइप के मनुष्य होते हैं ऐसा कहा जाता है। एक होते हैं जो एग्रेसिव नेचर के होते हैं, एक होते हैं जो एग्रेसिव नेचर के होते हैं, एक होते हैं जो मॉडरेट होते हैं, और एक होते हैं जो कंजर्वेटिव होते हैं। अब सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि जैसे कि अगर आपसे मैं कहा जाए कि एक व्यक्ति ऐसा है जो कहता है कि भाई साहब मुझे तो ये डील लेनी है, सपोज कोई डील है, कोई ऑफर चल रहा है, कोई कहीं से कुछ उसको टेंडर लेना है या किसी से किसी का कोई काम करवाना है, तो वो कहता है भाई साहब ये काम तो मुझे करना ही करना है। अब चाहे इस काम में मेरी कमाई जो है वो एक लाख रुपए क्यों ना हो और मेरा यहां नुकसान दो लाख रुपए का क्यों ना हो जाए, बट ये तो अब इमेज का सवाल है और मैं ये काम करके रहूंगा, चाहे मुझे नेट में यहां पे एक लाख रुपए का नुकसान क्यों ना हो रहा हो। तो इस टाइप के लोग क्या बोलते हैं? एग्रेसिव। जो बिजनेस के अंदर एग्रेसिव डिसीजन लेते हैं, जो अपनी रेपुटेशन का ध्यान रखते हैं, वो कहते हैं ये एक लाख रुपए मेरी रेपुटेशन बढ़ाएगा, बेशक मेरे इस पे ऊपर दो लाख रुपए खर्च क्यों ना पड़ना पड़े, क्योंकि मुझे नेट में एक लाख रुपए का नुकसान क्यों ना हो जाए, बट इस डील को तो मुझे चाहिए ही चाहिए अपने बिजनेस के अंदर। ठीक है, तो इस टाइप के लोगों को हम क्या बोलते हैं? एग्रेसिव बिजनेस डिसीजन जो लेते हैं। मॉडरेट क्या होते हैं? बोलते हैं भाई साहब डील लेना है बट इतना भी पागलपंती नहीं है, हाँ चलो ऐसा कर लेंगे कि लाख रुपए की अगर इसके अंदर कुछ हमारा इनकम आने वाली है और नब्बे पंचानवे हजार भी खर्च हो रहे हैं, मतलब कुछ भी हजार दो हजार पांच हजार भी बच जाता है ना तो तो ठीक है, अदरवाइज अपन नहीं करेंगे इसको। कंजर्वेटिव कौन से होते हैं? वो कहते हैं भाई साहब डील लेना तो ठीक है बट वैसे बताओ फायदा कितना होगा, एक लाख रुपए अगर कमाना है भाई साहब इसके अंदर अगर खर्चा चालीस पचास हजार हो रहा है तब तो ठीक है, मतलब ज्यादा फायदा के बारे में सोचते हैं, नुकसान के बारे में ये कम सोचते हैं, सोचते हैं फायदा ज्यादा हो नुकसान कम हो। ठीक है, अब कंजर्वेटिव्स का जो फोकस होता है वो बेसिकली होता है नुकसान के ऊपर, मतलब जहां भी नुकसान होगा ये दूर भाग जाएंगे, जहां भी नुकसान होता है वो कंजर्वेटिव लोग क्या होते हैं वहां से दूर भाग जाते हैं। तो कंजर्वेटिव या फिर prudence प्रिंसिपल आपको क्या बताता है कि भाई साहब अगर कोई नुकसान आपका होने वाला है ना तो उस नुकसान को आपको रिकॉर्ड करना है, और अगर कोई फायदा होने वाला है तो उसको रिकॉर्ड नहीं करना है। मतलब क्या हुआ कि आज के डेट में आपको भविष्य दिख रहा है, आप यहां पे बैठे हो, और आप देख रहे हो भविष्य, आप कह रहे हो यार मुझे ऐसा दिख रहा है कि मुझे आगे चल के ना दस हजार रुपए का नुकसान हो जाएगा। कैसे सर नुकसान हो जाएगा? सपोज करो आपको ऐसा लग रहा है कि यार मैंने जितने लोगों को माल बेचा था ना वो टोटल है दस लाख रुपए के, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है इसमें से दस हजार वाला एक बंदा ऐसा निकल जाएगा जो पैसे नहीं देगा। मेरे को बेचते वक्त ही लग रहा था, खटक रहा था, अब तो मुझे पूरी उम्मीद ले रही है कि ये दस हजार वाला बंदा वापस नहीं आएगा, मतलब पैसे जो आएंगे वो नौ लाख नब्बे हजार ही आएगा, दस हजार नहीं आएगा। तो ये prudence क्या कहता है कि अगर आपको कोई भी ऐसा अनुमान हो गया कि आपका भविष्य में कुछ नुकसान होने वाला है ना, तो उस नुकसान को आज ही मान लो, भविष्य का इंतजार मत करो। और वही अगर आपको कोई प्रॉफिट दिख रहा हो भविष्य में, मतलब प्रॉफिट का क्या हुआ कि अगर आपको दिख रहा है कि सपोज कोर्ट में कोई केस चल रहा है आपका और आपको लगता है कि यार मैंने तो दस लाख का क्लेम फाइल किया था, लेकिन कोर्ट से जब मैं जीतूंगा तो मुझे यहां पे पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे, मतलब पांच लाख रुपए का आपको एक्स्ट्रा प्रॉफिट होने वाला है, ऐसा आपको दिखाई दे रहा है। या फिर आप ऐसा कहो कि आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कोई स्टॉक पड़ा हुआ है, वो स्टॉक पड़ा हुआ है एक लाख रुपए का, ठीक है, आपको लग रहा है कि इस एक लाख रुपए के स्टॉक को मैं मार्केट में डेढ़ लाख रुपए का आराम से बेच दूंगा, पचास हजार का फायदा होगा। तो आपको कंजर्वेटिज्म क्या कहता है कि जब होगा ना तब देखेंगे, आज इसकी बात मत करो, जब होगा तब देखेंगे, आज इसकी बात मत करो। मतलब एक लाख रुपए का सामान अगर आप डेढ़ लाख में बेच सकते हो तो जब बेच लोगे, चाहे कैश में चाहे क्रेडिट में, तब इसको रिकॉर्ड करना, अभी रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है। मतलब अगर आपको प्रॉफिट के बारे में पता लग रहा है कुछ या प्रॉफिट का कोई अनुमान है तो उसको रिकॉर्ड नहीं करना। बट वही अगर इसी स्टॉक में आपको पता लग जाए कि एक लाख का स्टॉक बचा हुआ है, लेकिन यार मार्केट में ना अब इसको कोई खरीदेगा नहीं, क्यों? क्योंकि ये जो स्टॉक है ये आउटडेटेड हो गया है, तो अब इसको कोई खरीदेगा नहीं, मतलब इसकी मार्केट वैल्यू जो है वो सिर्फ नब्बे हजार ही रह गई है, दस हजार रुपए तक का इसमें नुकसान तो होना ही होना है। अगर आपको ये पता लग जाता है तो उसको आप आज के आज रिकॉर्ड करोगे, उसको आप आज के आज रिकॉर्ड करोगे। तो बेसिकली कंजर्वेटिव या prudence आपको क्या कह के चलता है कि कोई भी नुकसान आपका होने वाला है भविष्य में तो उसको आज रिकॉर्ड कर दो, बट कोई भी अगर प्रॉफिट आपको होगा भविष्य में तो उसको तब रिकॉर्ड करना जब वो प्रॉफिट हो जाएगा, अभी रिकॉर्ड करने की आवश्यकता नहीं है। तो सिंपली टर्म्स में इसको डिफाइन करते हैं कि do not anticipate your future profits. इसको एक डेफिनेशन जो मैं पर्सनली लिखना पसंद करता हूं इसके लिए, वो ये लिखते हैं कि do not anticipate your future profits, मतलब भविष्य का कोई प्रॉफिट होने वाला है तो उसके आज आप माला मत जपो उस बात की कि प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा, कोई इसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं, जब प्रॉफिट होगा तब देखेंगे। तो do not anticipate your future profits but anticipate all your फ्यूचर लॉसेस, मतलब अपने फ्यूचर लॉसेस को एंटिसिपेट कर लेना है आपको पहले से, पर अगर प्रॉफिट होने वाला तो उसको एंटिसिपेट नहीं करना है। एंटिसिपेट का मतलब क्या हुआ कि अगर फ्यूचर लॉसेस होने वाले हैं तो उसको बुक्स में आपको रिकॉर्ड करना है, और अगर कोई प्रॉफिट होने वाला है तो उसको बुक्स में रिकॉर्ड तब करेंगे जब वो रिकॉर्ड होने के या श्योरिटी हो जाएगी, मतलब जब हमारे पास सर्टेनिटी आ जाएगा कि हाँ भाई साहब अब तो रिवेन्यू होगा ही होगा, प्रॉफिट होगा ही होगा। तो this is the concept of conservatism या फिर prudence. बहुत सिंपल सी कॉन्सेप्ट है, कुछ ज्यादा सोचने वाली बात नहीं है। Loss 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 जपते रहना है, लॉस दिखा लॉस दिखा लॉस दिखा, रिकॉर्ड कर लो, प्रॉफिट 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 को भूल जाओ, उसकी बात मत करो। ठीक है सर, चलिए तो this principle is nothing but the formal expression of the maxim anticipate no profit and provide for all possible losses. मतलब कोई भी प्रॉफिट को अभी से एंटिसिपेट करने की आवश्यकता नहीं है, बट अगर कोई भी पॉसिबल लॉस है तो उसको प्रोवाइड करना है। प्रोवाइड का मतलब कि बुक्स में रिकॉर्ड करना है, बुक्स में उसको रिकॉर्ड कर लेना है। In other words it consider all possible losses but ignores all possible profits. जितने भी पॉसिबल प्रॉफिट्स है उसको इग्नोर कर देता है, उसको भूल जाता है। This concept takes into consideration all prospective losses but not the prospective profits. It means profit should not be recorded until it is realized. मतलब प्रॉफिट रिकॉर्ड नहीं करेंगे जब तक कि वो रियलाइज ना हो जाए। But all losses even those which have remote possibility are to be recorded in the books. मतलब कि वो सारे लॉसेज जिसकी बहुत छोटी पॉसिबिलिटी है, पांच परसेंट ही लगता है कि लॉस होगा, दो परसेंट ही लगता है कि लॉस होगा, फिर भी आपको बुक्स में रिकॉर्ड कर लेना है उसको। For example valuing closing stock at stock और market value whichever is lower, creating provision for doubtful debt. अब देखो यहाँ पे एक लाइन कह गया, ये बहुत वेल नोन है आपका, आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू है बेसिकली, जो क्लोजिंग स्टॉक की बात करता है, जो स्टॉक की वैल्यूएशन की बात करता है। वहां पे एक रूल बताया गया, वो रूल क्या बताया गया कि भैया स्टॉक की वैल्यू कैसे करनी है। जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया था कि एक लाख रुपए का स्टॉक है और उसकी मार्केट वैल्यू अगर आपको पता लग रही है डेढ़ लाख रुपए, तो स्टॉक की वैल्यू आप क्या लिखोगे, एक लाख ही लिखोगे। क्यों? क्योंकि प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट को रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है। बट अगर पता लग जाए इसकी मार्केट वैल्यू नब्बे हजार रुपए, तो क्या लिखोगे, तब आप नब्बे हजार लिखोगे। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर लॉस होने वाला है तो उसको पहले रिकॉर्ड कर लो, ये हमारा रूल कहता है। तो इसी रूल के ऊपर ये कॉन्सेप्ट बना कि क्लोजिंग स्टॉक को कैसे वैल्यू करना है, कॉस्ट और market value whichever is lower. तो यहां पे एक लाख और डेढ़ लाख में देख रहे थे तो कॉस्ट और market value whichever is lower, cost, तो हमने रिकॉर्ड किस पे करना है, कॉस्ट पे, मतलब प्रॉफिट को भूल जाओ। और इसमें जब देखोगे तो एक और नब्बे में कौन सा कम है हमारा, नब्बे हजार, तो नब्बे हजार जैसी करोगे तो दस हजार का आपका प्रॉफिट जो होगा वो यहाँ पे रिकॉर्ड, सॉरी दस हजार का जो लॉस होगा वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट बताता है कि भैया लॉस होने वाला तो उसको रिकॉर्ड कर लो। तो स्टॉक के टाइम में हम ऐसे देखते हैं कि value closing stock at cost और market value whichever is lower. अगला है creating provision for doubtful debt, मतलब कि कोई डेट है आपका, जैसे हमने देखा दस हजार रुपए का हमारा बैड डेट होने वाला है, हमें लग रहा है कि हमारा डेटर ही पैसे नहीं लौटाएगा, तो उसका प्रोविजन बना लो, बोलो कि ये डाउटफुल डेट है, ये वो डेट है जो हमने उधार दिया हुआ है लेकिन हमें डाउट है कि ये पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो उसको हम बोलते हैं डाउटफुल डेट। और उसका प्रोविजन बना लेना, प्रोविजन का मतलब उसका अनुमान लगा लेना कि कितना डाउटफुल डेट होगा और उसको अभी से ही क्या मान लेना अपना लॉस, अभी से ही क्या मान लेना अपना लॉस अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर, तो उसको बोलते हैं creating provision for doubtful debt. तो इस टाइप की हरकतें हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम फॉलो करते हैं कौन सा कॉन्सेप्ट, कन्वेंशन ऑफ conservatism. कौन सा conservatism कॉन्सेप्ट या conservatism convention को हम फॉलो करते हैं, इस वजह से हम इस टाइप की चीजें अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में लेके चलते हैं। This concept ensures that the financial statements provide real picture of the enterprise. मतलब क्या है यहाँ पे, यहाँ पे रियल पिक्चर से ज्यादा अच्छा आप इसको बोल सकते हो कि सेफर साइड में खेला जा रहा है। बेसिकली प्रॉफिट होने वाला तो जब होगा तो हो ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अच्छी बातें नहीं करनी है आपको, नेगेटिव सारी बातें करनी है। तो इसका मतलब क्या हुआ, सेफर साइड। जब आपने सारे लॉसेस को पहले ही रिकॉर्ड कर लिया तो कभी भी भविष्य में आपको झटका नहीं मिलेगा। ठीक है, प्रॉफिट आएगा तो आप खुश हो गए, अच्छी बात है, बट जब लॉस एक साथ आ जाता है तो हमें दुख होता है। तो वो दुख ना हो इसलिए कहा जा रहा है कि जब आपने एंटिसिपेट कर लिया, जब आपको अनुमान हो गया, जब आपको आभास हो गया कि ये लॉस होने वाला है, तभी उसको रिकॉर्ड अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में करके चलना है अपने को। ठीक है, तो this is the concept of conservatism. यहां पे ये जो आपको कहा गया क्लोजिंग स्टॉक के लिए कि कॉस्ट और market value whichever is lower, ये क्लोजिंग स्टॉक के लिए है। एसेट में ऐसा करते हैं क्या हम? हमने आपको सीखा था कि एसेट के लिए हम कॉस्ट कॉन्सेप्ट लगाते हैं और कॉस्ट कॉन्सेप्ट में हमारी मार्केट वैल्यू चाहे बढ़ जाए चाहे घट जाए, हमारा जो एसेट है वो कॉस्ट पे ही रहता है, वो हमारा कॉस्ट पे ही रहता है। ये कॉस्ट कॉन्सेप्ट बताता है। लेकिन conservatism जो है वो क्या बताता है कि भैया क्लोजिंग स्टॉक के केस में कॉस्ट और मार्केट वैल्यू को कंपेयर कर लेना और जो कम हो उसको आपको बुक्स अकाउंट में लिखना है। ठीक है ना, तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्लोजिंग स्टॉक के लिए है, ना कि एसेट के लिए। इसमें कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। एसेट का मतलब वहां पे बात कर रहे हैं हम फिक्स एसेट्स की। कॉस्ट कॉन्सेप्ट किसके ऊपर लगता है आपका? फिक्स एसेट के ऊपर लगता है। और यहां हम किसकी बात कर रहे हैं? क्लोजिंग स्टॉक की, which is a part of current asset. ठीक है sir. And last but not the least, convention of timeliness of information. मतलब कि इसके अंदर ये कन्वेंशन मानी जा रही है कि जो आपकी इंफॉर्मेशन है उसकी एक टाइमलाइन होती है। टाइमलाइन बोले तो कि आपका साल खत्म होगा, एक साल आपका खत्म होगा 1/4/2025 जो आपका खत्म हो जाएगा 31 मार्च 2026 में, तो इसकी कुछ टाइमलाइननेस है, मतलब कि अगले 3 महीने के अंदर अंदर आप अपने पूरे साल के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को तैयार कर लोगे। ठीक है, चौथे महीने में आप इसके हिसाब से अपनी रिटर्न्स वगैरह फाइल कर लोगे, पांचवें महीने में आप इसको अपने मीटिंग्स वगैरह में डिस्कस कर लोगे और यूजर्स को प्रोवाइड कर दोगे। ठीक है, ऐसा नहीं है कि एक साल की ट्रांजैक्शन है और आप इसको 6 साल लग गए आपको इसके बुक्स ऑफ अकाउंट्स को बनाने में या फिर फाइनलाइज करने में और ये बताने में कि प्रॉफिट कितना हुआ या लॉस कितना हुआ, ऐसा नहीं है। तो कन्वेंशन ये क्या कहता है कि भैया हर एक इंफॉर्मेशन की एक टाइमलाइननेस है, मतलब कि इस साल की जानकारी आप अगले 2 4 6 महीने में यूजर को दोगे तो, तो यूजर के किसी काम का, बट अगर इस साल की जानकारी आप 6 साल के बाद यूजर को दोगे, बताओगे भाई साहब प्रॉफिट हुआ था 6 साल पहले या लॉस हुआ था 6 साल पहले, तो वो किसी काम का नहीं रह जाता। तो कन्वेंशन ये कहता है कि भैया जो आपकी इंफॉर्मेशन है वो आपको एक टाइमलाइन के अंदर ही शेयर करनी है यूजर को, उस टाइमलाइन के बियॉन्ड जाके शेयर करोगे तो वो किसी काम का नहीं रहेगा।
तो accounting information to the management should be supplied in time and frequently so that some rational decision may be taken, उसके बेस पर डिसीजन लिया जा सके। If information is not supplied in time, अगर सप्लाइड नहीं किया जाएगा विद इन टाइम तो it will obstruct the quick decision making process of the undertaking. अच्छे अच्छे डिसीजन, जल्दी जल्दी डिसीजन नहीं लिए जा सकेंगे क्योंकि इंफॉर्मेशन ही हमारे पास अवेलेबल नहीं होगी। तो इसलिए टाइम लाइननेस भी आपको फॉलो करनी होती है, आपको एक टाइम डिसाइड करना होता है कि अगले तीन महीने में अपने जो स्टेटमेंट्स हैं, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो प्रिपेयर कर लेंगे और इन्फॉर्मेशन वगैरह यूजर्स को शेयर कर देंगे। तीन महीने हो सकता है, चार महीने हो सकता है, छह महीने हो सकता है, बट वो एक रीजनेबल टाइम इंटरवल होना चाहिए। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, कन्वेंशन आपको ये बात बताता है कि एक रीजनेबिलिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि साल खत्म हुआ उसके दो चार छह साल तक आप उसके अकाउंट्स ही प्रिपेयर कर रहे हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही प्रिपेयर नहीं कर पा रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक रीजनेबल टाइम फ्रेम के अंदर अंदर आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो कंपाइल हो जानी चाहिए और वो यूजर्स को मिल जानी चाहिए ताकि उसके बेसिस पे वो अच्छे और क्विक डिसीजन ले पाए। ठीक है, तो these all are the convention जो कि हमने यहाँ पे सीख लिया है। आई होप आपको कॉन्सेप्ट्स और कन्वेंशन पूरा पूरा समझ में आ गया है। This is all about the chapter. Now अगले पार्ट में हम शुरुआत करेंगे अपने कॉन्सेप्ट्स के ऊपर, जो क्वेश्चंस है उसके कुछ सॉल्व देखेंगे, कुछ अनसॉल्व देखेंगे, एमसीक्यू देखेंगे, फिलअप्स देखेंगे, ट्रू फॉल्स देखेंगे, असर्शंस वाले क्वेश्चन देखेंगे और एट लास्ट हम अपने दस के दम को कवर करेंगे। ठीक है सर, तो this is all about this chapter. Now practice round शुरू होगा ब्रेक के बाद।